नमस्कार, मैं हूं शुभे और आप देख रहे हैं News4Nation. Bihar में अगर अभी मौसम के मिजाज की बात की जाए तो वो अस्थिर ही बना रहेगा। आपको बता दें कि जिस तरीके से ठंड हम सभी से विदा ले ली और इसके बाद तापमान में लगातार बढ़ोतरी देखने को मिली, लेकिन इन सब के बीच पिछले कुछ दिनों से अगर सूबे के तापमान की बात की जाए तो इसमें बढ़ोतरी तो नहीं, लेकिन गिरावट नजर आ रही है। इतना ही नहीं, जिस तरीके से पिछले कुछ दिनों में मौसमविदों के द्वारा तापमान में गिरावट के साथ साथ भारी बारिश के आसार जताए गए थे और साथ ही अब अगले 48 घंटों के लिए मौसमविदों का कहना है कि तापमान में गिरावट दर्ज की जाएगी, साथ ही साथ हवा की रफ्तार में और भी ज़्यादा बढ़ोतरी देखने को मिलेगी। इसके अलावा कैसा रहेगा मौसम का मिजाज, आपको बताते हैं। प्रदेश में अभी एक दो दिनों तक तेज रफ्तार से उत्तरी पश्चिमी हवा चलेगी। इसकी वजह से दो दिनों तक तापमान में अधिक वृद्धि नहीं होगी। पारा सामान्य या इसके आसपास ही रहेगा। मौसम विभाग की मानी तो अगले 24 से 48 घंटों के दौरान प्रदेश भर में धूल भरी आंधी चलने के अनुमान है। हालांकि इसके बाद इसमें कमी आने लगेगी। मौसम विज्ञान केंद्र patna के अनुसार उत्तर भारत के पर्वतीय इलाकों से लेकर मैदानी इलाकों में बारिश होने की वजह से राज्य भर में मंगलवार से ही ठंडी पश्चिमी हवा चलेगी। इस कारण इधर जो पिछले तीन चार दिनों से अधिकतम तापमान में वृद्धि हो रही थी वो अभी दो दिनों तक नियंत्रित रहेगी। इसका असर अभी सूबे में देखने को मिलेगा। इसके साथ साथ अगर हम प्रदेश के अधिकांश भागों की बात करें तो अधिकतम तापमान में गिरावट दर्ज की जाएगी। साथ ही patna के अधिकतम तापमान की बात की जाए तो सामान्य से पैंतीस दशमलव चार डिग्री सेल्सियस रहा है। तो आपको बता दें कि जिस तरीके से लगातार तापमान में बढ़ोतरी देखने को मिल रही थी, प्रदेशवासियों को गर्मी से राहत नहीं मिल रही थी। अब ऐसे में मौसमविदों का कहना है कि तापमान में गिरावट दर्ज की जाएगी। साथ ही साथ पश्चिमी विक्षोभ से आ रही हवा में की रफ्तार में और भी ज़्यादा बढ़ोतरी देखने को मिलेगी, यानी कि मौसम का मिजाज फिलहाल अस्थिर बना रहेगा और अड़-, अगले 48 घंटों में तापमान में गिरावट दर्ज की जाएगी। ऐसे में जाहिर सी बात है प्रदेशवासियों को गर्मी से थोड़ी राहत मिलेगी। साथ ही साथ अगर कोरोना की बात करें तो इस बदलते मौसम में जुकाम से ऐसे भी लोग प्रभावित होते हैं, लेकिन कोरोना की रफ्तार लगातार बढ़ रही है। ऐसे में हम भी आपसे यही अपील करेंगे कि आप कोरोना को मद्देनज़र रखते हुए कोरोना के सभी प्रोटोकॉल्स का अनिवार्य रूप से पालन करें, क्योंकि जीवन आपका है और इसकी सुरक्षा आपके ही हाथों में है। फिलहाल के लिए इतना ही। ऐसे ही अपडेट्स के लिए आप हमारे साथ बने रहिए और देखते रहिए News4Nation. नमस्कार।